मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak। आ, एक पत्रकार हैं, उनका नाम है SWETA SINGH, आज तक में नौकरी करती हैं, आप सब उनको जानते होंगे, जिन्होंने चिप की खोज की थी कि 2000 के नोट में चिप लगा है और उससे करप्शन रुक जाएगा। सुना है कि अब 2000 नोट बंद हो रहा है। उन्होंने कल एक पोस्ट लिखा है कि 20 और 22 साल की उम्र में जब बच्चे देश की सेवा करते हैं, फौज में भर्ती होते हैं, रोजी रोटी चलाते हैं, जेएनयू के लोग, सोचिए SWETA SINGH से पूछना चाहिए कि तुम्हारे घर में कितने फौज में 20-22 साल के जीडी लेवल के नौकरी करने वाले हैं, और SWETA SINGH क्यों, अ, पढ़ाई करके पत्रकार बनी है, वो क्यों सेना में नहीं जाती, और क्या एम फिल पी एच डी करना अपराध है। दरअसल ये सब कोशिश हो रही कि बहुजन समाज के लोग की पढ़ाई लिखाई दूर कर दिया। ये असली राम राज्य जो इनका है ना, वो है। अ, SOCIAL MEDIA ही सबसे बड़ा मीडिया है और लोग तमाम मुद्दों पर सवाल पूछते हैं, और मैं तो कभी-कभी अचरज में होता हूँ कि क्या ये सवाल इस देश के हुक्मरानों से नहीं पूछा जाना चाहिए, जो सवाल SOCIAL MEDIA पे लोग पूछते हैं और वो कितना जीवंत है। तो मैं चाहता हूँ कि एक-एक सवाल मैं आपको लूँ, उससे पहले कुछ खबर बता दूँ कि ओवैसी पर राष्ट्रद्रोह का केस दर्ज करा दिया गया है। ये चल रहा है, जहाँ जिसको मन होता है वहाँ केस दर्ज करा दिया जा रहा है, चूँकि उनको पता है कि सरकार उनकी चल रही है, पुलिस उनके हैं, जज उनके हैं, तो केस दर्ज करा के लोगों को परेशान करते रहो। लेकिन मैं उसके बाद भी चाहूँगा कि कुछ पोस्ट आपको पढ़ के सुनाऊँ और उसकी व्याख्या करूँ। जेएनयू क्यों, कुछ लोग लिख रहे हैं कि जब रामचंद्र की मूर्ति मंदिर बन ही गया है, जब एग्जिस्टेंस उनका है, एक पत्रकार ने तो लिखा है कि जब फैसला आया तो रामलला सो रहे थे, तो क्या शंबूक की हत्या का केस चलना चाहिए? क्या महाभारत में जिस तरह से एकलव्य का अंगूठा काटा गया उस पर केस चलना चाहिए? तो ये सब लॉजिक लोग दे रहे हैं। लेकिन कुछ और नहीं, पटना का हनुमान मंदिर ट्रस्ट 10 करोड़ राम मंदिर के लिए देगा, लेकिन पटना के बाढ़ग्रस्त हिंदुओं को 10 रुपये का मदद। पटना का जो हनुमान मंदिर ट्रस्ट है वो राम मंदिर के लिए 10 करोड़ देगा, लेकिन उसी पटना में 15 दिनों तक बाढ़ था, लोग तराही तराही करके मर रहे थे और 1 रुपए की मदद नहीं की। पप्पू यादव जिसको बदनाम किया जाता है वो घर घर पहुंचकर मदद कर रहे थे। आ, राजेंद्र प्रसाद से आज गुरु नानक साहब की जयंती है, आप सबको, अ, बहुत बहुत बधाई। और गुरु नानक साहब नहीं होते तो न जाने लाखों लोग कैसे भूखे सोते। आज दुनिया भर में जहाँ भी सिख समुदाय के लोग हैं वो गुरुद्वारा खोलते हैं, लंगर चलाते हैं, स्कूल खोलते हैं। और इसलिए मैं गुरु नानक साहब, पैगंबर साहब, बुद्ध, कबीर, रविदास जो महा-, महामानव थे, जिन्होंने अपने अपने दौर में जब विज्ञान का इतना विकास नहीं हुआ था, जब समाज का इतना विकास नहीं हुआ था, तब वो किस तरह से मदद कर रहे थे लोगों की, इसलिए वो महान हैं। मैं भगवान नहीं मानता हूँ, लेकिन वो मेरे लिए सम्माननीय है और भगवान जैसा कुछ होता है तो यही लोग हैं जो अपने अपने समय में सोशल रिफॉर्मर रहे हैं।
चाहे डॉक्टर अंबेडकर हो, फूले, पेरियार, अंबेडकर, बुद्ध, रविदास, कबीर, संत शिरोमणि रविदास हो, गुरु नानक साहब हो, पैगंबर साहब हो, मार्टिन लूथर हो, नेल्सन मंडेला हो, इन तमाम लोगों ने जिन्होंने दुनिया बदली है, दुनिया को नया दिशा दिया है। राजेंद्र प्रसाद सिंह लिखते हैं, प्राचीन काल से लेकर पूर्व मध्यकाल तक के भारतीय इतिहास में तीन महापुरुष ऐसे दिखाई पड़ते हैं जिनके मरे हुए शरीर को अपनाने की होड़ लगी थी। एक बुद्ध, दूसरे कबीर, तीसरे नानक। एक और मौर्यों, मल्लों, शाक्यों, लिच्छवियों में बुद्ध के सब लेने के लिए होड़ लगी थी, दूसरी ओर कबीर और नानक के सबको लेने के लिए हिंदू और मुसलमानों में होड़ लगी थी। ऐसे होड़ शायद ही किसी अन्य महापुरुष के सब लेने के लिए लगी हो। यह होती है लोकप्रियता की पराकाष्ठा। तो इनको महापुरुष कहा है उन्होंने। ये सब इंसान थे जो पैदा हुए और जिन्होंने अपने अपने समय में इंसानियत की भलाई के लिए बहुत काम किया। आ, एक राजेश रंजन है महाराष्ट्र में जो उधेड़बुन चल रहा है और जो कुछ लोग लिख रहे हैं कि मीडिया का जो है वो पेट फूल रहा है। उन्होंने लिखा है मणिपुर में कांग्रेस को 28 सीटें, बीजेपी को इक्कीस सीट, सरकार बनी बीजेपी की। गोवा में कांग्रेस 17, बीजेपी 13, सरकार बनी बीजेपी। बिहार में आरजेडी 80, जेडीयू इकहत्तर, बीजेपी तिरपन, सरकार बनी बीजेपी की। मेघालय में आईएनसी इक्कीस, एनपीपी उन्नीस, बीजेपी दो, सरकार बनी बीजेपी की। तब तो चाणक्य याद आ रहा था, अब जब महाराष्ट्र में सत्ता हाथ से निकल गई है तो नैतिकता याद आ रही है। सिर्फ चैनल वालों के लिए है जो लगातार छाती पीट रहे हैं। TEJASHWI YADAV ने एक ट्वीट किया है, मैं चाहूँगा वो तस्वीर दिखाऊं। मुझे लगता है ये बहुत ज़रूरी है बात करना आप लोगों से, क्योंकि असली सवाल मुझे लगता है कि यही है जो SOCIAL MEDIA पर पूछा जा रहा है, जिस तरह से जेएनयू को बर्बाद किया जा रहा है। दरअसल ये सर, जो वोट भी आपने राम मंदिर के लिए दिया था, तो राम मंदिर बन रहा है, मूर्तियां बन रही है, स्कूल कॉलेज नहीं बनेंगे, क्योंकि स्कूल कॉलेज अब वो शंबूक की तरह, वो एकलव्य की तरह हत्या नहीं कर सकते, अंगूठा सीधे सीधे नहीं काट सकते, तो स्कूल कॉलेज से आपको दूर किया जा रहा है। तेजस्वी ने लिखा है, भैंस वाला दूध वाला प्लेन में चढ़ चाय कैसे पी रहा, यह एक और इल्ज़ाम हम पर आ रहा। कुछ लोगों को परेशान देख हम परेशान हो जाते हैं, अफसोस फिर भी उन लोगों को मुर्शिद उनसे खुश नहीं हो पाते हैं। हम सड़क पर अमरूद, भुट्टा, भूजा और चाट भी खाते हैं और प्लेन में कबाब भी, लेकिन पेट दर्द किसी और को होता है। अब ये जन्मजात दर्द कौन ठीक करे। तो तंज है कि हमें ही क्यों टारगेट किया जाता है, बाकी नेता क्यों नहीं। मधुलिका चौधरी ने बहुत अच्छा पोस्ट लिखा है कि कैसे सात सौ रुपये ग्रेजुएशन की फ़ीस थी और कैसे जेएनयू में हॉस्टल चार्ज फीस बढ़ा दिया जा रहा है, वहाँ एक भी SC ST के लोग नहीं पढ़ पाएंगे। गुरु नानक के दो पैरों, दो पैर इंसानियत के संदेश को फैलाने के लिए दो महाद्वीपों में फैल गए, को पैदल ही नाप दिया था। गुरु नानक, बधाई GURU NANAK JAYANTI की। तो गुरु सोचिए अगर आ, सब लोग इस देश में कितनी बड़ी विडम्बना है, हम सब धार्मिक है, पूजा पाठ करते हैं, लेकिन इसी देश में हर चीज़ में बेईमानी है, हर चीज़ में मिलावट है, दूध में मिलावट है, सब्जी में जहर है, सोना में मिलावट है, कोई व्यापार करिए कोई झूठ सच्चा नहीं है, एथिक्स नहीं है। सबसे ज़्यादा पूजा पाठ करने वाला देश जो है वो किस तरह से अन अनह्यूमन है, गैर अन, और समझिए कि इस तरह के हालात हैं। आप भगवान की पूजा करते हैं लेकिन आप भगवान बनना नहीं चाहते हैं। मान लिया आप गुरु नानक को पूजा करें, गुरु नानक के रास्ते पर चलिए, पैगंबर साहब के रास्ते पर चलिए, बुद्ध के रास्ते पर चलिए, कबीर के रास्ते पर चलिए, अंबेडकर के रास्ते पर चलिए, पेरियार के रास्ते पर चलिए, कांशीराम साहब के रास्ते पर चलिए। नहीं, जो रामचंद्र को मानते हैं उनके आदर्शों उनके आदर्शों पर चलिए, तो नहीं सीता की अग्नि परीक्षा करवाएंगे, शंभू की हत्या करवाएंगे। तो ये ये समझना पड़ेगा, ये देश इतनी हिपोक्रेसी में है कि हम सब धार्मिक होते हुए सबसे ज़्यादा कर्मकांडी हैं और सबसे ज़्यादा अनएथिकल हैं। हम लोग किसी भी चीज़ में मिलावट कर सकते हैं, कहीं भी झूठ बोल सकते हैं, कहीं भी हम लोग तमाम तरह के गड़बड़ काम हम लोग करते हैं। रेप हो, हत्या हो, बलात्कार हो, मर्डर हो, बेईमानी हो, चोरी हो, छिनताई हो, किसी की मदद न करना हो, ये सबसे ज़्यादा अनसिविलाइज सोसाइटी अपना है। और सबसे ज़्यादा लोग खुद भगवान बनिए, जिनको पूजा करें उनके आदर्शों पर चलिए। शैलेंद्र रावत लिखते हैं, कांग्रेस खुद को टूटने देती है, जब बीजेपी को नुकसान होने का नंबर होता है तो कांग्रेस किनारे दिखती है, ये रिश्ता क्या कहलाता है। अभी एक और मैं अपनी तरफ से माफ़ी लगातार जब जा एक और खबर, देश ने मेरी अभी आ, आ, सरकार का ट्रेलर देखा, पूरी फिल्म बाकी है। नरेंद्र मोदी ने ये बात कही कि सरकार ने अभी मेरा फिल्म, अभी मेरी सरकार बाकी है। देखिए 370 हट गया जो जो मामला था मुसलमानों के हक का, राम मंदिर का फैसला आ गया, मुसलमान के हक छीने गए। अब क्या बचता है? सिविल कोड बचता है, उसमें भी मुसलमान के हक छीने जाएंगे। उसके बाद आरक्षण बचता है, जिसको लेकर लगातार जो इस देश में जो आरएसएस के जो प्रमुख हैं वो कहते रहे कि इसकी समीक्षा होनी चाहिए, तो मुझे लगता है वो भी ख़त्म हो जाएगा। कॉलेज यूनिवर्सिटी ख़त्म हो रहा है, आपको पढ़ने लिखने से वंचित किया जा रहा है। तो अगला जो मोदी जी का फिल्म होगा वो यही होगा कि आरक्षण खत्म हो जाए, उसके बाद आपको बताएं कि हिंदी सिविल जो सिविल कोड लागू हो जाए, जो उनका जो जो विशेषाधिकार है वो समाप्त कर दिया जाए। कल हो सकता है सिख समाज का विशेषाधिकार समाप्त किया जाए। तो ये सब आप देखते रहिएगा कि ये सब होगा। और आपने जिस काम के लिए वोट दिया था वो काम कर दिया उन्होंने मंदिर वाला, तो आपको रोजी रोजगार खोजने का भी कोई हक नहीं है। पटना का वही बार बार पोस्ट आ रहा है, पटना का हनुमान मंदिर ट्रस्ट दस करोड़ रुपए मंदिर के लिए देगा, लेकिन इससे पटना बादग्रस्त वासियों को, जिन दलितों को मंदिर में घुसने नहीं दिया जाता वो भी आजकल राम मंदिर बनाने से खुश हैं। तो ये, ये भी देखिए, दिल्ली पुलिस ने कल काफ़ी बर्बरता की है और वो आ, एक ट्विटर अमीश देवगन इस फोटो पर बना, एक ट्विटर पर बहुत ट्रेंड चल रहा है, मैं चाहूँगा उस तरह की चीज़ें हम ना करें। और गुरु नानक साहब को तैयार है, तो ये इस तरह से है। आ, वो इरशाद लिखते हैं, हर कोई तुमको लूटने को तैयार है, आप बाज़ार जाओ 500 की चीज़ बताएगा और वह चीज़ 300 में दे देगा। आदमी आदमी को लूटना चाहता है, ठगना चाहता है, मालिक मजदूर का शोषण करना चाहता है, मजदूर मालिक के हटते ही काम चोरी करना चाहता है, मस्ती मारना चाहता है, दूध वाला पानी मिलाकर लूट रहा है, मसालों में मिलावट, घी में मिलावट, तेल में मिलावट, सब्जी और फलों की भी टाइम से पहले इंजेक्शन लगाकर पका रहे हैं, बेच रहे हैं। हर कोई एक दूसरे को किसी न किसी रूप में ठग रहे हैं, धोखा दे रहे हैं, सामान काम सामान कम टोल रहे हैं, हर जगह से रिश्वत कमीशन और है। भगवान खुदा के धर्म की ओर और जाने नहीं ये लोग जो पूजा पाठ नमाज रोज़ा रख रहे हैं, पाप पुण्य की बात कर रहे हैं। जब ये समाज में इन लोगों को देखता हूँ तो मुझे हंसी आती है इन लोगों पर। कभी दुख होता है कि आदमी इंसान न बन सका, आत्म अनुभव है। नीरव मोदी, मेहुल चौकसी, विजय माल्या से रिकवरी करवा लो, कोई जे एन यू चल जाएंगे। तो ये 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 तमाम जो है, एक तरफ बीस इक्कीस साल की उम्र में नौकरी करके परिवार का पेट पालने वाले जवान जो टैक्स भरते हैं, दूसरी तरफ जे एन यू का पोस्टर शेयर किया है SWETA SINGH ने। SWETA SINGH से पूछा जाना चाहिए मैडम कि आप जो हैं वो क्यों पत्रकारिता में हैं, आपको भी देश की सेवा में जाना चाहिए था। वो जे एन यू के छात्र हैं, वकील थोड़े जो लाठी मारने से डरेंगे पुलिस वाले। तो ये लगातार जो है वो लिख रहे हैं लोग और SOCIAL MEDIA पर संघर्ष जारी है। जे एन यू को लेकर तमाम डिटेल्स जो है वो हमारे कलीग आपको फेसबुक पर देंगे, आप उसको ज़रूर देखिए। और मैं इसलिए कहता हूँ, कुसुम डाबी ने लिखा है, उनके पुरखों ने नालंदा जैसी विद्यापीठ को जलाकर शिक्षा व्यवस्था को बर्बाद किया था, आज उन्हीं के वंशज जे एन यू को ख़त्म करने में लगे हुए हैं। तो जे एन यू भी जो है उन्हीं के लोग जो हैं वो ख़त्म कर रहे हैं। Takshashila, Nalanda, S C S T O B C minority जब पढ़ता है, लिखता है, अधिकार खोजता है, ये चाहते हैं कि यूनिवर्सिटी को इतना ज़्यादा फ़ी हाइक कर दिया जाए कि वहाँ बहुजन समाज के लोग पहुँच न पाएँ और आपको मंदिर मस्जिद में उलझाया जा रहा है, आपके अधिकार छीने जा रहे हैं। और जिनकी ये पूजा करते हैं उनको भी आदर्श नहीं। मैं जिस तरह जे एन यू को बर्बाद किया जा रहा था, उसी तरह कभी नालंदा विश्वविद्यालय को बर्बाद किया गया था। तो ये तमाम सवाल हैं जो लोग कर रहे हैं। भारत में कहीं भी खुदाई कर लीजिए, मूर्ति मिलना तय है। अगर इसके दो तह और नीचे खोद दिए तो बौद्ध वाली मूर्तियाँ मिलेंगी, उसके नीचे खोद दिए तो खुरपी, हंसुआ और किसान आदिवासियों के पारंपरिक औजार मिलेंगे, उसके नीचे कार्बनिक और कार्बनिक खनिज। इसके पीछे कोई रॉकेट साइंस नहीं है, सीधा सिंपल बात है। जो पीछे बनेगा वो सबसे ऊपर होगा, बाकी हू हल्ला कोई करे तो क्या किया जा सकता है। रंजन यादव ने लिखा है। तो जे एन यू ने अपने सीने पर बहुत बार से हैं लेकिन झुका नहीं है, देश इन बच्चों का कर्जदार होगा। प्रदीप चौधरी। तो मंदिर बनाने की खुशियाँ मना रहे हैं, वो आपके कॉलेज की फीस बढ़ा रहे हैं। सोचिए, जो मंदिर बनाने पर खर्चा कर रहे हैं वो आपके कॉलेज को बर्बाद कर रहे हैं, वहाँ पैसा नहीं देना चाहते हैं। राम मंदिर बनेगा, स्टैचू बनेगा, लेकिन वो विश्वविद्यालय बर्बाद कर रहे हैं। आप सोचिए कि देश को कहाँ ले जाया जा रहा है, किस तरह की मानसिकता है। और मैं फिर कह रहा हूँ, इस देश में इसका सबसे ज़्यादा नुकसान S C S T O B C minority के लोगों को होगा। और ये वो तमाम सवाल हैं। महाराष्ट्र में साबित हो गया कि बराबर के कमीने से भिड़ने पर चाणक्य नीति भी फेल हो जाती है। बाबरी मस्जिद गिराने के बाद आडवाणी ने कहा था कि मस्जिद के लिए जगह कहीं और ले लो, पर मंदिर यहीं बनेगा। SUPRME COURT ने कुछ और कहा क्या। अब मैं उस मसीहा के इंतजार में हूँ जो बाबरी मस्जिद केस में बौद्धों के पक्ष में पुनर्विचार याचिका दायर करने की हिम्मत करेगा। AKHILESH YADAV ने जे एन यू को लेकर अपनी बात रखी है। लक्ष्मण या राम ने अयोध्या आते ही बीजेपी को महाराष्ट्र से बाहर किया, कोई शक। तो लोग तंज भी कर रहे हैं। एक सब समाज का निर्माण करना हो तो इतिहास और मैथोलॉजी में फ़र्क जरूरी है।
अतुल चौरसिया लिखते हैं, मुझे लगता है कि आज तक के भीतर अंजना ओम मोदी, SWETA SINGH और चित्रा त्रिपाठी के बीच एक आंतरिक स्पर्धा चल रही है साबित करने की कि किसका पदार्थ गुणवत्ता में श्रेष्ठ है। चित्रा त्रिपाठी भी आज तक की पत्रकार हैं, जैसे श्वेता है। रामलला की असल तस्वीर खींचने की इजाज़त नहीं है, वो बाल स्वरूप में है। SC ने रामलला को ही न्यायिक व्यक्ति मानते हुए उन्हें ज़मीन का मालिकाना हक दिया। जब कोर्ट का फैसला आया तो रामलला विश्राम कर रहे थे। मुख्य पुजारी ने कहा कि रामलला को जगाकर मैंने उन्हें बताया कोर्ट का फैसला है। तो इस तरह के पत्रकार हैं आपके देश में। और वो कट्टा दिखाकर मैच नहीं जीत सकते क्या सौरभ भाई? अरे नहीं, विकेट लेकर जीतना पड़ेगा। तो लोग तंज भी कर रहे हैं। इसलिए मैं कहता हूँ SOCIAL MEDIA ही लगातार बहुजन मीडिया है। और SOCIAL MEDIA पर क्या चल रहा है नेशनल दस्तक पर जरूर देखिए विस्तार से। और आज जो छियानवे लोग गिरफ्तार हुए थे रविदास मंदिर को लेकर, उनका स्वागत समारोह चल रहा है, वो प्रोग्राम हो रहा है हरियाणा के खरखोदा में, आसपास में है तो आप जाइए। मैं कुछ निजी कारणों से वहाँ नहीं पहुँच पाया क्योंकि मेरे लिए बहुत ज़रूरी था, एक बहुत ही मुश्किल में हूँ, निजी कारण है जिस वजह से मैं नहीं पहुँच पाया, वरना कोशिश होती है कि मैं हर बहुजन आंदोलन में शामिल हूँ। मैं अपने मन से, दिल से पूरी नेशनल दस्तक की तरफ से माफ़ी मांगता हूँ उन लोगों को जो मैं वहाँ खरखोदा नहीं पहुँच पाया। कुछ बहुत ही पर्सनल और निजी वजह है जिसको मैं नहीं टॉलरेट कर सकता, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, तो मैं माफ़ी चाहता हूँ। कम्युनिकेशन के स्तर पर कुछ गैप हुई है, लेकिन खबर पूरी जैसे वहाँ से तस्वीरें आएंगी मैं पूरी खबर दिखाऊंगा। लेकिन बहुजन समाज के लोगों को उनको सम्मानित करना चाहिए। तो ये थे SOCIAL MEDIA पर वायरल कुछ खबरें जो मैं आपसे रूबरू हो रहा था, और मैं इसलिए कह रहा हूँ SOCIAL MEDIA ही बहुजन मीडिया है। आप लोग अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।
नेशनल दस्तक की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो नेशनल दस्तक को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। नेशनल दस्तक को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।